हेई गाईज तो कैसे हो आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे तो वेलकम टो अमितिक स्यान्स चैनल एंड आज मैं आप लोग को बच्ची वे चावल को भून किस तरीके से भूनते हैं आप लोग को तो पता ही होगा कि किस तरीके से भूनते हैं बट मैं किस तरीक क्षण बक्रदेसे भूनती हूं आज मैं वह आप बोग साथ मेयन द्य़ करने वाली हूं मैं आप लोग के लिए ममी वीजीयो हलफ़ूल को इसले करते हैं। तो मैं नहीं है लिया हैं। ge और तमाटर मेंने दो मीडियम सेच का कट किया है और हरेमिर्च, धनिया, एंद मैंने मुमफली लिया है ये है मोटर ये है मेरा चावल जो बचा हुआ चावल है मेरा तो यह मैंने कढ़ाई रखती है मेरी कढ़ाई गरम हो चुकी है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे अपना तेल गरम हो चुका है तो अब हम इसमें एड़ करेंगे अपना जीरा, कटीवी मिर्च, प्याज, अब हम इसमें इसे चला लेते हैं अब हलका साम इसे बस फूनेंगे तो यह देखिए हमारा पुना चुका है प्याच अब हम इसमें डालेंगे डालेंगे टमाटर अब माटर अब हम इसे चला देते हैं हम इसे थोड़ी एक बार मतले पिस पोच एक मिनट तक हम इसे ढख करके पका लिए अब हम इसमें एट करेंगे नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, एरिष्ट मसाला यह मैंने सबजी वाला एरिष्ट मसाले लिया है आप मसाले अपनी एकोर्डिंग डाल सकते हैं आपको जितनी कुएंटिती चाहिए या जो भी मसाला आपको यूज करना है आप वह मसाला डाल सकत जो अब मैं इसिदगक कर थोड़ी दिर पकाल लिंगे आप यह देखिया मैंने पता चाहँ भी तो लिया है इस तरीके से अपना चाहँल फोड़ लेंगे इस तरीके से चावल में गुठलिया ना हो क्योंकि चावल में अगर गुठलिया होंगी तो अच्छे से मिलेगा नहीं तो तेस्ट उतना हमारा सारा चावल अलग अलग होना चीए तो देखिए यह कुछ इस तरीके से मैं मैं जी ने बूला कि मुझे मठर की क्वएंटिटी थोड़ी ज्यादा चीए तो मैंने मठर थोड़ा और एड़ कर लिया था इसमें तो अब हम इसे अच्छे से थोड़ा सा और पका लेते हैं तो यह देखिए हमारी कितनी अच्छे तरीके से पक चुकी है मसाला तो अब हम इसमें एड़ करेंगे चावल अब हम इसे अच्छे तरीके से मिला लेते हैं कुछ इस तरीके से एंड मिलाते मिलाते ही हैं अईसी कम से कम दो मिनट तक पकाएंगे दो मिनट तीन मिनट आपने एकॉर्डिंग पका सकते हैं इसमें कोई इसू नहीं है तो इस तरीके से एंड गाइस कोई सजिशन कोई कमेंट हो कुछ भूचना हो या आपको यह मेरी रेस्पी कैसी लगी तो प्लीज काईस कमेंट बॉक्स में आकर के जरूर कमेंट करिएग कि आपको यह मेरी रेस्पी कैसी लगी एंड ट्राय जरूर करिएगा अपनी घर में तो यह देखिए कितने अच्छे तरीके से मारा मिल चुका है तो काईस मेरी मम्मी मुंफली नहीं खाती हैं तो मैं उनके लिए अलग से निकाल लूँगी एंड मैं अपने में मुंफली मैं और मेरा बाबू तो यह देखिए मैंने धनिया भी एड कर दिया है अब मैं इससे मिला लूँगी इससे मिलाने के बाद मैं ममी जी के लिए निकाल लूँगी अलग से एंड फिर मैं और मेरे बाबू के लिए मैं इसमें मुंफली एड करूंगी तो यह देखिए मैंने म यह देख सकते है AND GUYS यह काफी टेस्टी है यह देखी यह मुमीजी का प्लेट है AND यह मेरा प्लेय प्लेट है This cass 대한 टेस्टी है happi यह तब स्वाष का छगाती है uito तो GUYS हमारहा बहुन चुका है के अप उसे देख सकते हैं कि डेखने में कितना ज़्यादा यम में लग रहा है तो आपके लिए यह मेरा वीडियो रहा हो एंड प्लीज काई चारा से भी हल्पुल रहा हो तो प्लीज मेरी वीडियो को कर दीचेगा लाइक इन सब्सक्राइब एंड साइब चुप ताल आइकन उसे प्लेस कर दीचेगा ताकि मेरी जितने भी वीडियो की आने वली नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो फिर चलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं अप्लोग सूचे होंगे मैं आप लोक समझ सकते हो आप मैं भी ठंड में हूँ तो ऑफिसली यह केट अब तो चरूरी है ना तो फिर चली किसी तब तक के लिए बाई बाई सी यू सून